जम्मू कश्मीर में अनंतनाग जिले के कोकेरनाग इलाखे में 13 सितंबर को आतंक्यों और सुरक्षा बलों के भी शुरू हुई मुढ़ेड तीसरे दिन भी जारी रही इस एंकाउंटर में सेना के करनल मेजर समेट एक DSP शहीद हो गए इनमें 19 राष्ट्य राइफल्स यूनिट के कमांडिंग ओफिसर करनल मनप्रीत सेंग, मेजर आशी धोंचा और जम्मू कश्मीर पोलिस में DSP हुमायू भट्षा मिल है अब शहीद हुए एक और जवान का शव मिलने के बाद इस एंकाउंटर में शहीद होने वाले जवानों की संख्या चार हो गई है अनंतनाग में हुए इस आतंकी हमले की एक एक कड़ी जुड़ती जा रही है सेना तीसरे दिन भी आतंकियों से लोहा लेती दिखी सेना ने पूरे लाखे को घेर रखा है और आपरेशन जारी है अनंतनाग आतंकी हमले का एक एक सच सामने आता जा रहा है इस हमले के पीछे कौन है? ये सवाल बना हुआ है मीडिया रिपोर्ट्स के मताबिक इस हमले के तार पाकिस्तानी फौज के हेड़कॉाटर रावल बिंडी पाकिस्तान के खब्जेवाले कश्मीर और तुर्किये की राजधानी इस्तांबूल से जुड़ते दिखाई दे रहे हैं बात है 8 सिदंबर 2023 की जुमे का दिन था लोग प्योके के रावल कोट की मस्जिद में जुमे की नमाज के लिए आ जा रहे थी इनी नमाजियों में से एक था रियाज एहमत उर्प अबुखासिब लश्करे तैवबा का टॉप कमांडर ये उस दिन मस्जिद के इमाम के पास ही ठहरा हुआ था जैसे ही रियाज एहमत नमाज के दौरान सच्दे में जुका वहाँ नमाजी बनकर आए कुछ अग्याद बंदू धारियों ने उस पर ताबर तोड गोलिया दाप लिए Most Wanted आदंक की रियाज वही ठेर हो गया 8 सितंबर को लशकर के टौप कमांडर रियास को किस ने मारा ये किसी को नहीं पता लेकिन रियास की हत्या के बाद एक खतरनाक साधिश रची गई जिसका अंजाम उसके चार दिन बाद अनंतनाक हमले के रूप में दिखाई दिया जिसमें भारत के चार वील सपूर शहीद हो गए इस हमले की जिम्मेदारी DRF यानी The Resistance Front ने ली है सवाल है कि क्या जिस लशकर में DRF को पाला पोसा उसी लशकर ने रियास की मौत का बदला लेने के लिए अनंतनाक आतंकी हमले को अंजाम दिया दरसल रियास मारा तो गया था P.O.K. में लेकिन खलबली पाकिस्तान में मची पाकिस्तानी फौज बड़े दिन से जम्मू कश्मीर में किसी बड़े आतंकी हमले की साज़िश गुन रही थी आतंकी रियास जम्मू कश्मीर के राज़ौरी में एक जनवरी 2023 को हुए बड़े आतंकी हमले का मास्टर माइंड था उस हमले में जांगरी गाउं के पांच लोगों को गोलियों से भून दिया गया था तबी से भारतिय सुरक्षा जन्सियों को रियास की सरगर्मी से तलाश थी लिकिन वो 8 सितंबर को बियोके की एक मस्जिद में मारा गया आतंकी संगठन टी आरफ में अनंतनाग हमले को रियास की हत्या का बदला बताया अनंतनाग में ये हमला ऐसे वक्त में हुआ जब पाकिस्तान के आर्मी के चीब आसिम मुनीर तुरकिये पहुचे हुए थी जैसे ही जन्रल आसिम मुनीर ने तुरकिये की राजधानी इस्तामबूल में खदम रखा उनकी तुरकिये के राजधानी अर्दौान से मुलाखात हुई इधर जम्मू कश्मीर के अनंतनाग जिले में पाकिस्तानी फौच के इशारे पर लशकर आतंकियों ने हमला कर दिया हमले के बाद लशकर के प्रौक्सी आतंकी ग्रोप टी आरेफ ने हमले की जिम्मेदारी लेने में देर नहीं की बता दें कि 2019 में वजूद में आया टी आरेफ जम्मू कश्मीर में एक्टिव ही और ये लशकर की एक प्रांच है टी आरेफ को लशकर जैसे आतंकी संगचनों को कवर देने के लिए ये इसलिए बनाया गया ताकि भारत में होने वाले आतंकी हमलों में सीधे तौर पर पाकिस्तान का नाम ना आए चाइंट और भारत दिजिटल की रिपोर्ट इसलिए बनाया धित